एक राजा था, उसका फलों का एक विशाल बागीचा था। इस बगीचे में तरह तरह के फल होते थे। एक किसान इस बाग की देखभाल करता था। वह प्रतिदिन ताजे फल लेकर राजा के महल में आता था। एक बार किसान ने बगीचे में से अच्छे अच्छे अमरूद और मीठे बेर इकट्ठे किए। उसने एक टोकरी में अमरूद और दूसरी में बेर भरे। अब किसान सोचने लगा, आज मैं राजा साहब के यहाँ अमरूदों की टोकरी ले जाऊं या मीठे बेरों की? अंत में वह बेर की टोकरी लेकर राजमहल पहुंचा।
किसान जब राजा के महल में पहुंचा, उस समय राजा किसी दूसरे ख्याल में खोया हुआ था। उसने टोकरी से एक बेर उठाया और निशाना साधकर किसान के माथे पर फेंका। बेर किसान के माथे पर लगा, फिर भी किसान ने कहा, ईश्वर दयालु है। राजा ने चार पांच बेर इसी प्रकार किसान के माथे पर फेंके, लेकिन हर बार किसान यही कहता, ईश्वर दयालु है। अब राजा को आश्चर्य हुआ। उसने किसान से कहा, मैं तुझे बेर से मारता हूँ, बेर तुम्हारे सिर पर लग रही हैं, फिर भी तू यह क्यों कहता है कि ईश्वर दयालु है? क्वेश्चन मार्क। किसान नम्रता से बोला, महाराज, मैं तो आज बड़े बड़े अमरूदों की टोकरी लेकर यहाँ आने वाला था, लेकिन अंत में मैंने विचार बदल दिया और अमरूद के बजाय बेर की टोकरी ले आया। यदि बेर के बजाय अमरूद लेकर आता तो आज मेरा क्या हाल होता। इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि ईश्वर दयालु है। राजा को अपनी गलती मालूम हुई, उसने किसान से माफी मांगी।
Please like, share, subscribe to our channel. Bye.